Hello दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं इस वीडियो में बात करूंगी जिद्दी झाइयों के बारे में। मैं ऐसा नुस्खा आपके साथ शेयर करूंगी जिसे आजमाकर आप अपने चेहरे की जिद्दी jhayion se chutkaara पा सकते हैं। झाइयाँ त्वचा पर पड़ने वाले काले धब्बों को कहते हैं। इसे हाइपर pigmentation भी कहा जाता है। किसी के चेहरे पर इसके निशान छोटे होते हैं तो किसी के काफ़ी बहुत बड़े होते हैं। वैसे ये हानिकारक तो नहीं होते हैं, लेकिन कुछ मामलों में ये मेडिकल प्रॉब्लम के लक्षण भी हो सकते हैं। तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं जो नुस्खा आपके साथ शेयर कर रही हूँ उसे आजमा कर आप अपने चेहरे की jhayion को, pigmentation को दूर कर सकते हैं।
इसे बनाना बहुत आसान है। दो मिनट में ये बनके मिक्सचर तैयार हो जाएगा आपका। और इसे चेहरे पर कैसे लगाना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। मैंने एक चम्मच यहाँ पर खीरे का रस लिया है। खीरे को कद्दूकस कर लीजिए और उसका निचोड़ लीजिए। और एक चम्मच यहाँ पर मैं शहद मिला रही हूँ इसके अंदर। एक चम्मच शहद, शहद हमारी स्किन को टाइट करता है और ब्राइट भी करता है और जो रिंकल्स की प्रॉब्लम होती है उसे भी दूर करता है। और इसमें एक चम्मच हम डालेंगे लेमन जूस। लेमन में ये क्वालिटी होती है कि जितने भी आपके स्किन के दाग धब्बे हैं उसे दूर करता है। खीरे में भी ये सारी क्वालिटीज़ पाई जाती हैं जो आपके स्किन के दाग धब्बों को दूर करने की क्षमता इनमें होती है। इन ती, तीनों चीज़ों को आपस में मिला देंगे। ये हमारा मिक्सचर तैयार हो गया। अब इसे face पर कैसे अप्लाई करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले अपने चेहरे को अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए या किसी भी फेस वॉश जो आप यूज़ करते हैं उससे वॉश कर लीजिए। यहाँ रोज़ वाटर से भी आप इसे साफ़ कर सकते हैं अपने चेहरे को, ताकि ऑयल वगैरह जो लगा हुआ है वो निकल जाए। जो हमने लेमन निचोड़ा था उसका छिलका लेंगे, उसी की हेल्प से अपने चेहरे पर सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए अपने चेहरे पर इसे लगाएंगे हम। इसे डिप कर दिया मैंने इसे, आपने इसे ऐसे ही लगाना है। ये दो तीन मिनट तक अपने चेहरे पे इसी तरह से मसाज करते हुए हम इसे लगाएंगे। जहाँ पर आपके जो pigmentation की प्रॉब्लम है वहाँ पे इसे ज़्यादा आप करेंगे और पूरे चेहरे पे, गले पे आप इसे लगा लेंगे। अगर आपकी pigmentation की प्रॉब्लम नहीं भी है तब भी आप इसे लगा सकते हैं, क्योंकि जो खीरा खीरा, लेमन जूस और शहद, ये तीनों चीज़ें आपकी स्किन को बहुत अच्छा ग्लो देती हैं। स्किन आपकी ब्राइट हो जाती है इससे और जो भी दाग धब्बे वगैरह हैं वो दूर हो जाते हैं। स्किन में एक नया निखार आ जाता है। और इसे 10 मिनट तक अपने चेहरे पे लगा के रखेंगे। अगर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा झाइयाँ हैं, pigmentation की प्रॉब्लम है, तो आप इसे एक दिन में दो बार अप्लाई करेंगे, सुबह और शाम को। अगर दो बार आप इसे लगाएंगे चेहरे पे तो आपकी जो pigmentation की प्रॉब्लम है, jhayion की प्रॉब्लम है, वो दूर हो जाएगी और आपको एक दो दिन में ही इसका असर देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद में अपने चेहरे पर आपने क्या लगाना है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। इसे 10 मिनट तक लगा रहने देंगे। 10 मिनट लगा रहने के बाद इसको अपने चेहरे को गुनगुने पानी से हम धो लेंगे अच्छी तरह से। चेहरे को गुनगुने पानी से धोने के बाद उसे ड्राई कर लेंगे फेस को हम, और उसके बाद फेस पे एलोवेरा जेल की एक मोटी सी परत बना के लगा देंगे इस तरह से कुछ। और इसे अगर आप 2 दिन तक करेंगे लगातार देखेंगे तो आपको असर रिजल्ट पॉजिटिव मिलेंगे, अच्छे मिलेंगे आपको। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you.